हे एवरीवन, तो पिछले वीडियो में मैंने कवर किया था जितने भी हमारे पेरेंट एलिमेंट होते हैं, जो हमारा कंटेनर होता है, उस पे हम कौन सी प्रॉपर्टीज़ देते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं हमारे Grid Layout के पार्ट थ्री की, जो कि है कि हम चाइल्ड एलिमेंट मीन्स आइटम्स पे हम कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ अप्लाई करते हैं। तो अगर हम कोई भी ग्रिड आइटम पे कोई भी प्रॉपर्टी नहीं देते हैं तो by default container has one grid item for each column. हमारा सब में जो है एक ही ग्रिड आइटम होता है हर कॉलम में, हर, अ, रो में। तो अगर आप इसको स्टाइल करना चाहते हैं मल्टीपल कॉलम्स के लिए, multiple column in one row, तो आप उस तरह से अपने, अ, ग्रिड की प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करके डिज़ाइन कर सकते हैं। तो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं एक डायग्राम जिसमें हमारा क्या है, ग्रिड कॉलम और हमारे ग्रिड रो। तो जहाँ से जिसमें लाइन वन, लाइन टू, लाइन थ्री, लाइन फोर इस तरह से करके लिखा हुआ है। तो जो हमारी लाइंस कॉलम के बीच में होती हैं उनको हम कॉलम लाइंस कहते हैं, जो हमारी रो के उसमें होती हैं उन्हें हम रो लाइंस कहते हैं। तो अगर आप इस डायग्राम को देखेंगे तो इसमें देखिए एट आइटम्स हैं, एट आइटम्स हैं, बट आप देख रहे होंगे हमारा पहला वाला, अ, जो ब्लॉक है वो काफ़ी बड़ा है, उसने दो स्पेसेस को कवर किए हैं। तो अब मैंने यहाँ पे स्टाइल दे दी है आइटम वन, जो हमारा आइटम वन हो उसका ग्रिड कॉलम जो स्टार्ट हो वो तो वन से हो, मीन्स हमारा वो तो हमारा स्टार्टिंग से हो, बट एंड हमारा कहाँ पे हो, थर्ड पे हो। ग्रिड कॉलम एंड थर्ड हो, मतलब ग्रिड कॉलम, कॉलम की बात हो रही है तो कॉलम हमारा टू यहाँ पे ख़त्म होगा और फिर हमारा थ्री यहाँ पे ख़त्म होगा। तो इसीलिए वो दो कॉलम का स्पेस ले रहा है क्योंकि वन से थर्ड तक जा रहा है, तो इसलिए ये हमारा वन है, दो, अ, कॉलम्स का स्पेस कवर कर रहा है और बाकी हमारे नॉर्मल चल रहे हैं, क्योंकि इस वाले पे हमने क्या किया है, ग्रिड कॉलम स्टार्ट तो वन से हो बट ग्रिड कॉलम एंड हमारा थ्री से हो। अब हम सिमिलरली बात करेंगे जो हमारा ग्रिड रो स्टार्ट है। तो अब ग्रिड रो एंड ये दो होते हैं, मतलब अब हम रोज की बात कर रहे हैं। तो अगर आप अब, अ, डायग्राम देखेंगे तो अब आप क्या देख रहे हैं कि फर्स्ट वाला जो हमारा ब्लॉक है उसने रो के दो बॉक्स को कवर किया है। अगर आप इसके css देखते हैं, अगर हम css लिखेंगे तो क्या होगा, हमारा जो आइटम वन है उसका ग्रिड रो स्टार्ट तो वन से हो बट हमारा एंड क्या हो, थ्री से हो। तो ये क्या है, यहाँ पे बात हो रही है रो की, तो वन हमारी रो कंप्लीट हो रही है यहाँ पे और थ्री हमारी कंप्लीट हो रही है यहाँ पे, तो इसीलिए इसने दो रो के ब्लॉक को कवर किया है। तो यहाँ पे हमारी दो चीज़ें हैं, एक हमारी हो गई रो पे और एक हमारी हो गई कॉलम पे। सोच रहे होंगे कि हम पूरा पूरा grid row start, grid row end, फिर grid column start, grid column end, ये चार मतलब बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ नहीं हो गई, मुझे भी इवन बहुत ज़्यादा लग रही हैं।
तो उसके लिए बहुत ही सिंपल सा सोल्यूशन है और बहुत ही छोटा सा सोल्यूशन है। उसके लिए हम क्या सिंपली यूज़ करेंगे, grid column grid row, means हमारा स्टार्ट और एंड एक ही में कवर हो जाएगा। ये grid कॉलम हमारा शॉर्ट हैंड होता है। अगर हमें दोनों वैल्यूज देनी है तो हम क्या यूज़ करेंगे, for column grid column use करेंगे। अगर हमें रो में दोनों वैल्यूज देनी है स्टार्ट और एंड, तो हम यूज़ करेंगे ग्रिड रो, जिससे कि हम दोनों वैल्यूज साथ में डिफाइन कर सकते हैं। अब हम बताते हैं grid कॉलम की बात करते हैं। तो grid कॉलम को अगर हमें यूज़ करना है जिसमें स्टार्ट एंड दोनों मेंशन करने हैं तो हम उसे कैसे यूज़ करेंगे। तो आप डायग्राम देख रहे हैं, उसमें क्या है, हमारे 15 कॉलम्स हैं और हमारा पहला वाला हमारा बहुत ज़्यादा एरिया कवर कर रहा है। क्यों? क्योंकि हमने स्टाइल यहाँ पे हम क्या देंगे, grid वन स्लैश फाइव, मतलब हमारा कॉलम कितने लेगा, वन कॉलम से स्टार्ट होगा, वन लाइन से स्टार्ट होगा, बट ये कॉलम की फिफ्थ लाइन तक जाएगा। तो हमारी फिफ्थ लाइन वहाँ पे कंप्लीट हो रही है, इसलिए उसने उतना एरिया कवर किया हुआ है। तो इस तरह से अगर हमें थ्री तक देना है तो वन स्लैश थ्री, अगर हमें टू से स्टार्ट करना है फाइव तक तो टू स्लैश फाइव। तो इस तरह से हम यहाँ पे स्लैश में वैल्यू देते हैं दोनों की, जिससे पहला वाला स्टार्ट हो गया और स्लैश के बाद वाला एंड हो गया। अब एक वैल्यू हम देते हैं grid column one slash span three. अब इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये कि हमारा grid जो लाइन वन है कॉलम की वहां से स्टार्ट हो, बट हमारा थ्री पे एंड हो, बट थ्री का पूरा स्पैन भी ले। तो आप जैसे कि अगर स्क्रीन पे देख रहे हैं, अगर मैंने यहाँ पे वन स्लैश स्पैन थ्री दिया तो ये पहला एरिया अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे लाइन नंबर फोर तक जा रहा है, क्योंकि इसने क्या किया है, इसने हमारा कवर किया है स्पैन थ्री का एरिया भी। अब आपको डिफरेंस दिखाते हैं। अगर हम यहाँ से स्पैन हटा देंगे तो क्या होगा, जैसे ही मैंने यहाँ से स्पैन हटाया तो अब यहाँ पे स्पैन हटा के फिर देखेंगे ये क्या हुआ, ये दो कॉलम ले रहा है क्योंकि ये वन से स्टार्ट होकर थ्री पे खत्म हो रहा है, इसने थर्ड का स्पैन नहीं कवर किया। बट अगर आप इस तरह से अगर स्पैन लेंगे तो क्या हो रहा है, वो थर्ड स्पैन को भी कवर कर रहा है। तो होप आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। यहाँ पे एक चीज़ और से क्लियर कर देते हैं, मीन्स वन स्लैश स्पैन थ्री और वन स्लैश फोर हमारा सेम काम करेगा, मतलब हमारा वन से लेके फोर तक लाइन जाए या फिर वन से लेके थर्ड स्पैन को इंक्लूड करके जाए, तो ये दोनों हमारे सेम है। Grid कॉलम हमारा खत्म हो चुका है। अब हम बात करेंगे सिर्फ ग्रिड रो की। अब ग्रिड रो में आप ये वाला डायग्राम देखिए और इसकी वैल्यू देखिए। इसमें मैंने क्या दे रखा है, डॉट आइटम वन, जो हमारा आइटम वन मीन्स हमारा पहला वन वाला कॉलम है, उसका जो ग्रिड रो हो वन स्लैश फोर हो। अब मतलब हमारा वन लाइन से स्टार्ट हो बट ये हमारा फोर्थ लाइन पे एंड हो, तो इसलिए इसने क्या किया, पूरा फोर्थ लाइन तक एरिया कवर कर लिया है रो में।
राइट। तो इसलिए उसने इतना वैल्यू किया है। तो ये आप डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे वैल्यू दे सकते हैं। अगर आप यहाँ पे थ्री देते तो ये हमारा थ्री लाइन तक कवर करता। अब इसमें भी सेम कॉन्सेप्ट है हमारा स्पैन वाला। अब हमने जैसे कि आप डायग्राम देखेंगे तो इसमें हमारा डायग्राम इस तरह से बना हुआ है और हमारा वैल्यू क्या है, item one grid row one slash span two. तो क्या हुआ है, वन लाइन से तो स्टार्ट हो रहा है, टू लाइन तक एंड होगा, बट सेकंड का पूरा स्पैन भी कवर करेगा। तो इसीलिए इसने दो बॉक्स का कवर लिया है। दैट मीन्स अगर हम वन स्लैश स्पैन टू दें या फिर वन स्लैश थ्री दें तो ये दोनों हमारे सेम वर्क करेंगे कि हमारा स्पैन का एरिया ले या फिर हम थ्री लाइन तक दें। बट आप सोच रहे होंगे आपको इसमें हमें अलग-अलग कॉलम के लिए अलग प्रॉपर्टी देनी है, रो के लिए अलग देना है। तो अब इसको भी अगर आपको शॉर्ट हैंड करना है, इसको भी आपको मिनिमाइज करना है, तो उसके लिए हम ग्रिड एरिया का यूज़ कर सकते हैं, जिसमें हम सिंपली सारे एरिया स्पेसिफाई कर सकते हैं। अब जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं डायग्राम, हमारा एट वाले कॉलम ने जो हमारा एट आइटम है उसने इतना ज़्यादा एरिया कवर किया है और ये सारी चीज़ें इस तरह से। तो और जो हमारा प्रॉपर्टी की वैल्यू दी है वो क्या है, grid area one slash two slash five slash six. तो ये हमारे चार, अब सोच रहे होंगे आप यहाँ पे हम दो वैल्यू देते थे, अब आप यहाँ पे चार वैल्यू दे रहे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। हम आपको बताते हैं जो हमारा इसका सिंटैक्स होता है वो क्या होता है। Grid row start slash grid column start, मतलब हमारा पहले रो का स्टार्ट फिर हमारा कॉलम का स्टार्ट। आप इस तरह से याद कर सकते हैं, रो का स्टार्ट, कॉलम का स्टार्ट, फिर रो का एंड, कॉलम का एंड। तो रो कॉलम रो कॉलम इस तरह से चल रहा है और पहले दोनों का स्टार्ट फिर दोनों का एंड। तो आप इस तरह से देख सकते हैं जो हमारा ग्रिड रो स्टार्ट है वो वन है, ग्रिड कॉलम स्टार्ट है वो टू है, ग्रिड रो एंड वो फाइव है और ग्रिड कॉलम एंड हमारा सिक्स है। तो ये सिंपल इस तरह से वर्क कर रहा है, इसलिए एट वाले ने इतना एरिया कवर किया है। तो अगर आपको इस तरह से शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी यूज़ करनी है तो आप ग्रिड एरिया यूज़ कर सकते हैं, जिसमें आप चारों वैल्यू डिफाइन कर सकते हैं। तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ थी जो कि हम चाइल्ड एलिमेंट पे देते हैं और हम इस तरह से अपने स्ट्रक्चर को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये आप डायग्राम देख रहे हैं जहाँ पे लिखा है header, menu, main, right, footer. तो ये कॉलम, ये आप देख रहे होंगे, आप सोच रहे होंगे कैसे बनाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। हम नेक्स्ट वीडियो में इसको ग्रिड से कैसे कंट्रोल करना है, किस तरह से ऐसा अचीव करना है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तो अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से बेल आइकन दबा लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस वाले स्ट्रक्चर के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।